Hello friends, welcome to Technical TalkZ. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप कुछ इस तरह कैसे अपने Vaccination Certificate का ID card बिल्कुल ही मुफ्त में डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे ID card बना सकते हैं। दोस्तों, इस ID card में आप देख सकते हैं सभी आपकी डिटेल्स कवर हो जाएंगी जो कि आपके सर्टिफिकेट में कवर होती है। इन शॉर्ट आपका पूरा का पूरा Vaccination Certificate इस ID card के रूप में आ जाएगा, जिसमें आपका नेम, आपका जेंडर, आपकी वैक्सीनेशन की डेट, अगर आपने प्रिकॉशन डोज लिया है तो उसकी डिटेल्स, आपका क्यूआर कोड वगैरह, आपकी टोटल डिटेल्स इस कार्ड में आपको शो हो जाएगी, जिससे कि आपको Vaccination Certificate की पीडीएफ जो है वो कहीं पर भी ले जाने की ज़रूरत नहीं है। आप एक इस तरह का ID card बना लेंगे और आपके वॉलेट में आप कैरी कर सकेंगे। अगर आपको कोई पूछता है आपके सर्टिफिकेट के बारे में या फिर आपके वैक्सीनेशन के बारे में, तो आप जिस तरह आपका आधार कार्ड उसको शो करते हैं उसी तरह आप अपना Vaccination Certificate का ID card भी शो कर सकेंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा और अगर आपका कार्ड बन जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों, सबसे पहले आप अपने मोबाइल में या फिर आपके कंप्यूटर में कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेंगे, जैसे कि मैं क्रोम को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको टाइप कर देना है ID card स्टोर। आप इसको सर्च कर देंगे तो सबसे पहले ही वेबसाइट आपके पास आ जाएगी, ID card dot store. हम इसी के ज़रिए Vaccination Certificate का ID card जो है वो बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको आईडी मेकर इसके ऊपर चले जाना है। तो उसके बाद आपके पास कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको बताया गया है कि आप दो रुपये में ID card बना सकते हैं, लेकिन मैं आपको FREE में कैसे बनाना है ये बताने वाला हूँ। आपको दो रुपये भी नहीं देने पड़ेंगे। तो यहाँ पर आपको मेक नाउ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर साइन अप विथ गूगल पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर से कोई भी अपना ईमेल आईडी सिलेक्ट कर लेंगे। तो दोस्तों, अभी मैं यहाँ पर थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो यहाँ पर अभी देख सकते हैं हमारा जो टोटल बैलेंस है वो दस अभी पड़ा हुआ है। आप जैसे ही लॉगिन करते हैं इस ऐप में तो उसके बाद आपके पास दस रुपये का जो टोटल बैलेंस है वो आपको दे दिया जाएगा। आपको खर्च करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप एक आईडी दो रुपये से बनाएंगे और इसी तरह आप पाँच आईडी दस रुपये का बना सकेंगे। तो इसी तरह आपको पाँच आईडी जो है वो FREE में बना लेना है। आपके फैमिली मेम्बर की आप टोटल पाँच आईडीज बना लेते हैं। उसके बाद अगर आपको बनाना है तो ही आपको पैसे खर्च करने की ज़रूरत पड़ेगी, तो आप इसी तरह आईडी बनाएंगे। लेकिन आप टोटल पाँच ID card Vaccination Certificate के बिल्कुल मुफ्त में ही बना सकेंगे। तो वो कैसे बनाना है, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो अभी हम आगे बढ़ते हैं कि आपको कैसे ID card बनाना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको टोटल तीन ऑप्शन शो कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पर बीच वाला जो ऑप्शन है उसके ऊपर आपको टैप कर लेना है। तो यहाँ पर आपके पास कुछ ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे, जैसे कि आधार कार्ड, वैक्सीन, ई श्रम, हेल्थ आईडी, आयुष्मान। तो आपको यहाँ पर वैक्सीन पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही वैक्सीन पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस ओपन हो जाएगा, सिलेक्ट वैक्सीन पीडीएफ। तो दोस्तों यहाँ पर से आपको आपका जो Vaccination Certificate है उसको सिलेक्ट करना होगा। वैसे तो ज़्यादातर लोगों को मालूम ही है कि कैसे Vaccination Certificate डाउनलोड करना है और मैंने इसके ऊपर वीडियो भी बना रखा है, लेकिन फिर भी हम शॉर्ट में एक बार देख लेते हैं कि आपको वो कैसे डाउनलोड करना है। तो मैं एक नया वाला टैब ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर से कोविन की वेबसाइट को सर्च कर लेंगे। यहाँ पर रजिस्टर ओब्लिक साइन इन पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर अपना वैक्सीन के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर एंटर करके ओटीपी गेट ओटीपी कर देंगे। ओटीपी एंटर करके वेरीफाई एंड प्रोसीड कर देंगे तो आपका कोविन का आईडी ओपन हो जाएगा। सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के लिए अगर आपका दूसरा डोज का सर्टिफिकेट है तो यहाँ पर आपको शो कर दिया जाएगा, लेकिन मैंने प्रिकॉशन डोज ले लिया है तो यहाँ पर शो सर्टिफिकेट पर क्लिक कर लूँगा और यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करके आपका सर्टिफिकेट आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये तरीका है सर्टिफिकेट डाउनलोड करने का। अब हम ID card बनाने की तरफ जाएंगे तो मैं वापस से ID card वेबसाइट पे एंटर हो जाता हूँ और यहाँ पर आपको सिलेक्ट वैक्सीन पीडीएफ के बाजू में यहाँ पर चूज़ फाइल पर क्लिक कर देना है। और अभी अभी आपकी जो पीडीएफ डाउनलोड हुई है सर्टिफिकेट की उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो उसके लिए मैं डाउनलोड पर चले जाता हूँ। यहाँ पर सर्टिफिकेट जो है वो लिखा हुआ है, तो यहाँ पर से मैं पीडीएफ को सिलेक्ट कर लेता हूँ। पीडीएफ को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर नीचे आपको अपलोड कर देना है और आपको यहाँ पर नीचे हर एक स्वरों में लिखा गया है यस मेक it, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सर्टिफिकेट का कार्ड जो है वो कुछ सेकंड्स बाद जनरेट कर दिया जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि कार्ड के सिर्फ फ्रंट साइड की ही आप फोटो डाउनलोड करें, कार्ड को डाउनलोड करें, तो यहाँ पर आपको फ्रंट पर क्लिक कर लेना है। और अगर आप सिर्फ बैक डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप बैक पर क्लिक कर लेंगे। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप कार्ड की फ्रंट और बैक दोनों साइड एक साथ डाउनलोड करें तो उसके लिए यहाँ पर आपको ए फोर पेज पर नीचे क्लिक कर देना है और यहाँ पर से आप कोई भी पीडीएफ रीडर को सिलेक्ट कर लेंगे तो आपका जो सर्टिफिकेट है वो आपके पास डाउनलोड हो जाएगा, आपके पास आ जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरह आप अपने Vaccination Certificate का ID card बिल्कुल FREE में डाउनलोड कर सकते हैं। और आप किसी ऐसी शॉप पर जाएंगे जहां पर लेमिनेशन करते हैं, वहां पर से आप इसकी हार्ड कॉपी भी निकलवा सकते हैं या फिर पीवीसी कार्ड भी निकलवा सकते हैं। आप पांच कार्ड बिल्कुल FREE में बना सकते हैं। लेकिन अगर उसके बाद भी आपको कार्ड को बनाना है तो वो कैसे आप बना सकते हैं वो भी हम जानते हैं। तो उसके लिए हम वापस से वेबसाइट पर चले जाएंगे। हमने एक कार्ड बना लिया है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था एक कार्ड बनाने के दो बैलेंस कट होंगे, तो अभी दस से यहाँ पर आठ का बैलेंस हो चुका है और अभी एक कार्ड बना हुआ है, यह हमें यहाँ पर शो हो जाएगा। तो अभी हम जानते हैं कि आपको पांच ID card बनाने के बाद भी आईडी कार्ड्स बनाने हैं इसी तरह सर्टिफिकेट के, तो आपको वो कैसे करना है। तो उसके लिए यहाँ पर आपको इस कार्ड वाला जो आइकन आपको शो हो रहा है उसके ऊपर टैप कर देना है। तो आपके पास कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर से आप बीस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये, दो सौ रुपये, तीन सौ पचास रुपये और पाँच सौ रुपये भी ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों, दोस्तों अगर आप पांच ID card बनाने के बाद भी आईडी कार्ड्स बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको पैसे पे करने होंगे। पर कार्ड आपको सिर्फ दो ही रुपये पे करने होंगे। तो दोस्तों अगर आप सिर्फ बीस रुपये ऐड करते हैं तो उसमें भी आपको टोटल दस कार्ड्स बना दिए जाएंगे। तो यहाँ पर मैं आपको ये ऐड करके बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको ऐड मनी पर क्लिक कर लेना है।
यहाँ पर से आपका जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो ऐड करके यहाँ पर ओके कर देंगे। उसके बाद आप पेमेंट के सेक्शन पे रिडायरेक्ट हो जाओगे, आपको टोटल बीस रुपये ऐड करने हैं। तो यहाँ पर से आप किसी भी मेथड से ऐड कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो यहाँ पर से डेबिट कार्ड के ज़रिए भी पैसे ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर से आप अपनी डिटेल फिल करके बीस रुपये ऐड कर लेंगे और उसके बाद वहाँ पर हमें जो आठ रुपये का बैलेंस शो हो रहा था उसकी जगह हमें ट्वेंटी एट रुपीज़ का बैलेंस शो हो जाएगा। यानी कि इन शॉर्ट दोस्तों आपके पैसे ऐड हो जाएंगे और उसके बाद आप अपने आईडी कार्ड्स बना सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। और मैंने कोविड वैक्सीन के ऊपर और भी वीडियोस बना रखे हैं जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अगर आपको कुछ कन्फ्यूजन है या फिर एरर आता है तो आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।